Welcome back friends. आज तक मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं वो बैंकर्स के लिए बनाए हैं और जो बैंकिंग सेक्टर में आना चाहते हैं उनके लिए बनाए हैं। लेकिन इस वीडियो जो आज की वीडियो इसके बारे में मैं कह सकता हूं कि ये वीडियो सबके लिए है, चाहे आप entrepreneur हैं चाहे नहीं है, चाहे आप बैंकिंग सेक्टर में हैं चाहे नहीं है, ये वीडियो आप सबको हेल्प करने वाला है, सबके लिए बेनिफिशियल है। तो वीडियो किस चीज़ के ऊपर है? CGTMSE scheme के ऊपर है, credit guarantee fund scheme for micro and small enterprises. ये स्कीम है अगर आपको collateral free loan लेना है बैंक के पास, या आपके पास collateral सिक्योरिटी नहीं है बैंक को देने के लिए, यानी property नहीं है बैंक को देने के लिए, या property बहुत कम है कि आप loan ज़्यादा लेना चाहते हैं और property ऑफर्ड आपके पास कम है, तो ये जो वीडियो है वो आपके लिए है कि आप loan किस तरह से ले सकते हैं। और साथ में बैंकिंग प्रोफेशनल्स के लिए भी ये वीडियोज है, वीडियो है, क्योंकि वो जान पाएंगे कि ये स्कीम क्या है, किस तरह से वर्क करती है। तो पहले समझते हैं कि क्रेडिट CGTMSE है क्या। It is a trust, ये एक ट्रस्ट क्रिएटेड है Ministry of MSME के द्वारा और SIDBI का, इन दोनों ने मिलकर एक ट्रस्ट को क्रिएट किया है जिसके अंदर वो जो Micro and small enterprises है, Micro and small enterprises, जो आपका उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है उसके अंदर आपको तीन तरह की क्लासिफिकेशन मिलती है, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम, राइट। तो इसको पीएसएल क्लासिफिकेशन वाला पॉइंट भी बोल देते हैं। तो जो Micro and small category में क्लासिफाइड है ना, यानी कि जो छोटे एंटिटीज है, मीडियम तो फिर भी थोड़े बड़े आ जाते हैं, छोटे एंटिटीज के लिए ये स्कीम एप्लीकेबल है। मीडियम एंटरप्राइज अगर आपका क्लासिफाइड है तो आपके लिए ये स्कीम नहीं है। तो ये इसमें क्या मिलेगा आपको बेनिफिट कि अगर आपके पास property नहीं है बैंक को देने के लिए, या जो property आप दे रहे हैं उसकी वैल्यू कम है बैंक को देने के लिए, तो आप इस स्कीम का बेनिफिट उठा सकते हैं, जिसमें इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है Ministry of MSME और SIDBI का, जिसको इन्होंने CGTMSE नाम दिया है, ये guarantee देगा, ये guarantee देगा आपके बिहाफ पे, आपके बिहाफ पे यानी कि बोरोवर के बिहाफ पे, किसको? बैंक को या lending institution, lending institution को। CGTMSE जो ट्रस्ट है वो guarantee देगा आपके loan की बैंक को कि भाई इस बंदे को loan दीजिए, मैं guarantee लेता हूं कि अगर इसने डिफॉल्ट किया तो मैं आपको टाइम पे, तो मैं आपको कुछ रीपेमेंट करूंगा। वो कितने अमाउंट की guarantee लेगा, कितनी वैल्यू की guarantee लेगा, कैसे लेगा, क्या चार्जेस लेगा, ये सब हम वीडियो में आज जानेंगे। तो प्रोवाइड करना है credit support micro and small enterprises को who do not have any और सफिशिएंट collateral, या तो बिल्कुल collateral नहीं है या सफिशिएंट नहीं है या थर्ड पार्टी guarantee नहीं है अपना फॉर्मल सेक्टर से डेट रेज करने के लिए। फॉर्मल सेक्टर मींस जो अपनी बैंकिंग एनबीएफसी सेक्टर है।
बैंकिंग, एनबीएफसी या जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उन सेक्टर्स से लोन लेने के लिए। थर्ड पार्टी guarantee का क्या मतलब होता है? थर्ड पार्टी guarantee का मतलब होता है कि अगर जैसे प्रोपराइटर का केस है तो प्रोपराइटर खुद हो गया, पार्टनरशिप फर्म है तो सारे पार्टनर्स हो गए, कंपनी का केस है तो सारे डायरेक्टर्स हो गए, एचयूएफ का केस है तो कर्ता और सारे मेज, मेजर को पार्टनर्स हो गए, ट्रस्ट का केस है तो सारे ट्रस्टीज हो गए। ये सारे बंदे तो नॉर्मल बंदे हैं इनके, और अगर property ऑफर्ड है तो collateral ओनर हो गया जो property का ओनर है। अगर ये सारे बंदे ये सारे बंदे guarantee देते हैं फिर तो ठीक है, इनके अलावा अगर कोई भी और पर्सन guarantee देगा तो उसको थर्ड पार्टी guarantee माना जाएगा। जैसे प्रोपराइटर के केस में अगर प्रोपराइटर के अलावा उसकी वाइफ ने guarantee दे दी तो उसको थर्ड पार्टी guarantee माना जाएगा, उसके बेटे ने guarantee दे दी तो उसको थर्ड पार्टी guarantee माना जाएगा। तो ये CGTMSE के टेक्स्ट में लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ भी सकते हैं ऑनलाइन जाके, राइट। तो CGTMSE member lending institutions जो हैं, यानी कि जो banks एनबीएफसी जो लोन दे रहे हैं, उनको guarantee प्रोवाइड करता है एलिजिबल borrowers के लिए कि जो borrowers ने लोन के लिए एलिजिबल हैं कि इन लोन इन बंदों के लोन की guarantee हम लेते हैं। तो इससे जो lending institution है, जो बैंक है जिन्होंने लोन देना है, उनको ये बेनिफिट हो जाता है कि वो उस पर्सन को लोन दे पाते हैं CGTMSE की guarantee के बेस पे। उनको ये होता है कि कल को डिफॉल्ट हुआ तो CGTMSE से हमें पैसा रिकवर हो जाएगा, तो एक तरह से इक्विवेलेंट टू उनको collateral सिक्योरिटी ऑफर हो जाती है, एक तरह से सिक्योरिटी ऑफर हो जाती है CGTMSE से, राइट। तो आप जानते ही हैं कि माइक्रो स्मॉल enterprises ये सब हमारी कंट्री की बैकबोन है, तो इनको ग्रो कराना, इनको डेवलप कराना बहुत ज़रूरी है। बैंक बिना collateral सिक्योरिटीज के लोन देते नहीं है किसी को, तो ये जो छोटे MSME units हैं जो इतनी इंप्लॉयमेंट्स देते हैं, इतनी आउटपुट बढ़ा रहे हैं, इतनी जीडीपी बढ़ा रहे हैं, तो अगर इनको लोन नहीं मिलेगा, क्रेडिट सपोर्ट नहीं मिलेगा, तो ये ग्रो कैसे करेंगे? ये बात हमेशा याद रखिए, जो आज बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स आप देख रहे हैं, ये कभी ना कभी शुरुआत में MSME यूनिट ही थे। तो आपको नहीं पता कि किस यूनिट में कितना पोटेंशियल है, वो आगे चल के क्या बन जाएगा। खैर, लोन इस पर्पज के लिए नहीं दिया जाता कि जो MSME यूनिट है वो आगे चल के रिलायंस, टाटा जितना बड़ा कॉर्पोरेट बन जाएगा, ये नहीं सोचा जाता। छोटे छोटे यूनिट्स भी हर एक कंट्री में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस, अपनी वैल्यू रखते हैं, अपनी प्रेजेंस रखते हैं और उनकी अपनी पहचान है, और उनका प्रेजेंस होना, उनका एक्टिव होना और उनका सही तरीके से काम करना हमारी कंट्री की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो CGTMSE जो है वो बहुत बड़ी एक इनिशिएशन है गवर्नमेंट की तरफ से कि जिससे उनको एक you know वो ऑक्सीजन मिल जाती है जो MSME units हैं बैंकों की तरफ से उनको।
तो अब इसमें हमें क्या सीखना है कि पहले तो काफ़ी सारे पॉइंट है इसमें सीखने वाले, आज खूब सारा टाइम लगाएंगे, आप वीडियो को फास्ट स्पीड पे देख सकते हैं या रुक रुक के जब भी आपको टाइम मिले देख सकते हैं, तो अच्छा खासा टाइम डिवोट करेंगे। एलिजिबिलिटी, सारे Micro and small enterprises जो यूनिट हैं वो इसके लिए एलिजिबल हैं। एजुकेशनल और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स भी इंक्लूडेड हैं इसमें CGTMSE scheme का बेनिफिट लेने के लिए। जहां तक मुझे ध्यान में है एग्रीकल्चर सेक्टर इसमें इंक्लूडेड नहीं है, बट आप एक बार इसको क्रॉस चेक कर लीजिएगा। ऑल फंड और non fund based facilities given to borrower are covered. कोई भी फंड बेस्ड और नॉन फंड बेस्ड फैसिलिटी, चाहे टर्म लोन है, सीसीओडी, हर तरह की फैसिलिटी यहाँ पे कवर्ड है। आपका यहाँ पे क्वेश्चन आएगा कि सर हम तो यहाँ पे कैश क्रेडिट देते हैं बैंक में, हमारा बैंक तो बोलता है कैश क्रेडिट ही देनी है। आप CGTMSE की साइट पे उनका टेक्स्ट पढ़ेंगे तो CGTMSE वहां पे आप पाएंगे कि इस तरह का कोई भी रिस्ट्रिक्शन उन्होंने नहीं लगाया है, फैसिलिटी वाइज रिस्ट्रिक्शन उन्होंने नहीं लगाया है, तो आप fund based non fund based facility CGTMSE के अंडर दे सकते हैं, राइट। वो बात अलग है कि CGTMSE ने बैंकों के ऊपर काफी चेक लगा दिए हैं। CGTMSE बोलता है कि बैंकों के द्वारा अपने अकाउंट की प्रॉपर मॉनिटरिंग होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि CGTMSE ने अगर लोन की guarantee दे दी तो बैंक ढीला पड़ जाए कि भाई guarantee तो है ही, कल को लोन फटता है तो फट जाने दो, हमें ना कस्टमर से मिला है, ना उसको कोई प्रॉपर सर्विस देनी है, ना उसकी नीड्स का ख्याल रखना है, ना उसकी गलतियों को मॉनिटर करना है, ना उसको सुधारना है। तो बैंक ढीला ना पड़ जाए, तो इस वजह से उनको मॉनिटरिंग करने में या कोई उनकी तरफ से कोई लैगिंग ना हो, तो ये CGTMSE ने काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस लगाई है बैंक के ऊपर कि अगर कल को बैंक ढील पकड़ता हुआ पक-, देखा गया कि बैंकों की गलती की वजह से ये लोन खराब हुआ और CGTMSE को पैसा देना पड़ा, तो CGTMSE पैसा देने से मना भी कर सकता है। तो मेरे मानना यह है कि बैंकों ने इसी वजह से कैश क्रेडिट फैसिलिटी को प्राइमरली बना लिया अपने पास कि कैश क्रेडिट में स्टॉक स्टेटमेंट्स आती हैं, स्टॉक, स्टॉक ऑडिट हो जाता है, तो मॉनिटरिंग साथ-साथ होती रहती है, तो CGTMSE को एक जवाबदेही हो जाती है कि हमने मॉनिटरिंग की थी। तो इस वजह से मेरा मानना है कि उन्होंने कैश क्रेडिट फैसिलिटी को प्राइमरली, अ, वहां पे प्लेस कर दिया कि हम कैश क्रेडिट ही देंगे। बट CGTMSE की साइट पे आप जा-, आप जाके चेक करेंगे, पूरी पॉलिसी पढ़ेंगे, पूरा टेक्स्ट पढ़ेंगे, तो वहां पे पाएंगे कि उन्होंने खाली ये लिखा है कि ऑल फंड और non fund based facilities can be given. और मैं आपको बता दूं कि कुछ बैंक्स हर तरह की फंड बेस्ड और नॉन फंड बेस्ड फैसिलिटीज दे भी रहे हैं CGTMSE के अंडर, राइट। तो कितनी लोन की guarantee CGTMSE कवर करेगा, कितने लोन की, तो वो है मैक्सिमम 2 करोड़ तक के लोन की। देखिए Micro and small enterprises है तो CGTMSE ज्यादा बड़े लोनों की guarantee की तरफ नहीं जाएगा। मैक्सिमम 2 करोड़ तक के लोन की गारंटीज को CGTMSE अपने अंडर कवर करेगा। देखिए ये है, ये तो 2 करोड़ जो है ना, ये 2 करोड़ लोन अमाउंट है, ये 2 करोड़ लोन अमाउंट है जो guarantee scheme के अंडर आएगा।
guarantee scheme के अंडर आएगा। इसमें से कितने परसेंट लोन CGTMSE guarantee में देगा कि कल को ये दो करोड़ का लोन अगर फट गया तो इसमें से कितना पैसा CGTMSE देगा बैंक को, वो एक अलग चीज है। तो दो करोड़ का मतलब ये मत समझ लीजिएगा कि दो करोड़ तक की guarantee CGTMSE दे सकता है, राइट। दो करोड़ तक का एक्सपोजर CGTMSE के अंडर बुक हो सकता है, उसके अंडर कल को ये दो करोड़ तक का एक्सपोजर अगर फटता है तो CGTMSE कितना पैसा देगा वो परसेंटेज एक अलग है, राइट। तो उसके बारे में हम आगे चल के जानेंगे नेक्स्ट एक दो स्लाइड्स के बाद। तो CGTMSE में दो मॉडल वर्क करते हैं, एक तो सिंगल मॉडल है, एक hybrid model है। सिंगल मॉडल का क्या मतलब है कि कोई property आप नहीं दे रहे, बोरोवर कोई भी property ऑफर नहीं कर रहा। hybrid model में क्या है कि property ऑफर हो रही है, property के साथ यहाँ पे थर्ड पार्टी guarantee भी वर्ड आ जाता है, बट यहाँ पे मैं सिंप्लिसिटी के लिए property को ही लेके चलूंगा। तो hybrid model में आपके पास पार्शियल property आ रही है, तो ये विदाउट, ये तो बिल्कुल ही केस वो हो गया कि एक भी property, कोई भी प्लॉट तक भी कुछ भी नहीं दे रहा बोरोवर, इसमें कुछ property आ रही है, मतलब कुछ property उसके पास थी, कुछ वो और property, कुछ वो CGTMSE guarantee का बेनिफिट उठाएगा। तो हाइब्रिड मतलब मिक्स मॉडल हो गया, ये मिक्स मॉडल हो गया, ठीक है। तो ये दोनों मॉडल के बारे में समझेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। तो ये दो करोड़ का जो मैक्सिमम लोन एक्सपोजर है CGTMSE के द्वारा, तो CGTMSE बोलता है कि हम दो करोड़ तक का एक्सपोजर को कवर करेंगे। तो इसमें मल्टीपल banks भी फंड कर सकते हैं। अब जैसे बोरोवर ए है, बोरोवर ए है, उसको एक्सिस बैंक ने, एचडीएफसी ने, आईसीआईसीआई ने CGTMSE देना चाहते हैं। तो ऐसा नहीं है कि एक्सिस बैंक दो करोड़ का CGTMSE अलग दे सकता है, एचडीएफसी दो करोड़ का CGTMSE अलग दे सकता है, आईसीआईसीआई अलग दे सकता है। तो इस तरह से तो बोरोवर तीन बैंकों से छह करोड़ तक का CGTMSE का बेनिफिट ले जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो सारे banks मिला के दो करोड़ दे सकते हैं टोटल। और ये चीज की ट्रैकिंग हो जाती है क्योंकि बोरोवर का एक पैन नंबर होता है, और पैन नंबर जब CGTMSE की साइट पे रजिस्टर होता है तो वहां पे उसका CGTMSE का एक्सपोजर स्टैंड कर जाता है। तो जब दूसरा बैंक उसका पैन नंबर के ऊपर अपनी एंट्री रजिस्टर कराने आएगा तो उसको दिख जाएगा कि उसका ऑलरेडी CGTMSE का एक्सपोजर कितना चल रहा है, और अगर वो ओवर एंड अबव दो करोड़ बुक कराना चाहेगा तो उसका अपने आप ही वो ट्रिगर कैंसिल हो जाएगा कि वो नहीं बुक होगा, राइट। तो ये चीज है, तो ये चीज की ट्रैकिंग बड़ी ईजी है करनी, तो कोई डिफिकल्ट टास्क नहीं है। तो चलिए सिंगल मॉडल और hybrid model के बारे में समझते हैं। देखिए सिंगल मॉडल क्या है कि कोई भी property या थर्ड पार्टी guarantee borrower की तरफ से नहीं आ रही है, दो करोड़ तक का एक्सपोजर कवर होगा। और वो कैसे कैलकुलेट होगा, मान लीजिए सिनेरियो वन कि बैंक ने डेढ़ करोड़ रुपए का लोन दिया, डेढ़ सौ लाख डेढ़ करोड़ रुपए का लोन दिया, तो CGTMSE कितना एक्सपोजर कवर कर सकता है, डेढ़ करोड़ तक का, क्योंकि मैक्सिमम लिमिट कितनी है CGTMSE के अंदर, दो करोड़ की। अब सेकंड केस की बोरोवर ने ढाई करोड़ का लोन अप्लाई किया तो CGTMSE कितना कवर कर सकता है, दो करोड़ ही कवर कर सकता है। तो बाकी जो पचास लाख रुपए है वो अनसिक्योर्ड रहेगा।
वो बिल्कुल ही अनसिक्योर्ड रहेगा, राइट। उसको CGTMSE कवर नहीं करेगा, ये सिर्फ दो करोड़ तक के एक्सपोजर को कवर करेगा। उसके बाद hybrid model, इसमें collateral सिक्योरिटी बोरोवर से आपको रिसीव होगी, property वो कुछ ऑफर करेगा। तो इसमें कैसे वर्किंग होगी ध्यान से देखिए, तीन सिनेरियोज बनाए हैं मैंने आपके लिए। पहला सिनेरियो है कि bank ने loan दिया डेढ़ करोड़ रुपए का और जो property वैल्यू आपकी निकल के आई वो आई पचास लाख रुपए की, ठीक है। जब आप ये loan सैंक्शन करेंगे ना तो ये property वैल्यू जो भी आपकी आएगी तो आप CGTMSE की साइट पे इस property की वैल्यू को रजिस्टर करेंगे, बताएंगे कि इतनी property की वैल्यू आई है हमारे पास। तो डेढ़ करोड़ का loan है, पचास लाख की property वैल्यू आई है, तो कितना बचा, एक करोड़ रुपए बचा। तो CGTMSE तो अप टू टू करोड़ तक कर ही सकता है, तो एक करोड़ रुपए का CGTMSE कवर आपको यहां पे मिल सकता है। दूसरा सिनेरियो कि ढाई करोड़ रुपए का loan था और property वैल्यू आई आपकी एक करोड़ रुपए की, तो ढाई करोड़ माइनस एक करोड़, तो बचा कितना, डेढ़ करोड़। तो CGTMSE तो दो करोड़ तक तो कर ही सकता है, तो इसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है। तो डेढ़ का डेढ़ करोड़ रुपया CGTMSE scheme के अंडर कवर हो जाएगा। तीसरा सिनेरियो कि आपने तीन करोड़ का loan अप्लाई किया, आपकी property वैल्यू है पचास लाख रुपए की, तो तीन करोड़ माइनस पचास लाख कितना बचा, ढाई करोड़ रुपया। तो ढाई करोड़ में से CGTMSE तो कितना मैक्सिमम कवर कर सकता है, वो तो दो करोड़ ही कवर कर सकता है। तो that means बाकी जो पचास लाख रुपए है ये आपका क्या रहेगा, अनसिक्योर्ड रहेगा, इसके ऊपर bank का रिस्क रहेगा, ठीक है। ये रिस्क bank का रहेगा, इसको, इसके ऊपर CGTMSE को कोई भी लेना देना नहीं है, राइट। ये चीज आपको क्लियर हो गई। इसमें एक चीज आपको और, अगर आप माइन्यूटली एक देखेंगे तो आपको एक चीज और पढ़ने में आएगी। क्या चीज पढ़ने में आएगी कि अगर आप property ले रहे हैं साथ में, property आप साथ में ले रहे हैं, तो उस property का हंड्रेड परसेंट वैल्यू तक, हंड्रेड परसेंट वैल्यू तक आपको अपना एक्सपोजर सिक्योर करना पड़ेगा, और जो ओवर एंड अबव अमाउंट होगी, ओवर एंड अबव अमाउंट होगी उसके ऊपर ही आपको CGTMSE कवर मिलेगा। कई बार bank क्या करते हैं, मान लीजिए आपके पास प्लॉट की property आई, प्लॉट की property आई, उसकी वैल्यू है मान लीजिए पचास लाख रुपए, तो bank बोलता है कि मैं तो पचास लाख रुपए के ऊपर पचास परसेंट ही loan दे सकता हूं, तो मैं तो पच्चीस लाख रुपए ही loan दे सकता हूं यहां पे, ठीक है। तो CGTMSE को भी बोल दिया कि मैं तो जी पच्चीस लाख रुपए का ही loan दे सकता हूं पचास लाख की प्लॉट की वैल्यू पे। CGTMSE को इस चीज से कोई लेना देना नहीं है, वो बोलेगा पचास लाख रुपए का जी आपके पास प्लॉट है तो हंड्रेड परसेंट वो आपकी वैल्यू जो है उसकी प्लॉट की आप अपने loan की उसकी कवर कर रहे हो, आपकी इंटरनल आप उसके ऊपर पचास परसेंट फंडिंग करते हो, अस्सी करते हो, हमें कोई लेना देना नहीं है, हम यहां पे उसकी पचास लाख की वैल्यू को डिडक्ट कर देंगे और बाकी के ऊपर देखेंगे कि कितना कवर देना है आपको, राइट। ये चीज अपने दिमाग में आप बिठा के चलिएगा, ठीक है। अब जब ये hybrid model आता है तो collateral सिक्योरिटी भी रहती है। तो collateral सिक्योरिटी देखिए यहां पे loan पे माइनस होके collateral सिक्योरिटी बाकी loan के ऊपर CGTMSE ने आपको कवर दिया, यानी कि ये property किसकी है, खाली ये property bank के लिए है, CGTMSE का इस property के ऊपर कोई चार्ज नहीं है।
हालांकि CGTMSE इसके ऊपर एक सेकंड चार्ज रखेगा, नोशनल सेकंड चार्ज रखेगा। फर्स्ट चार्ज किसका है इस property के ऊपर? फर्स्ट चार्ज bank का ही है इस property के ऊपर। कल को इस property को बेच के अगर रिकवरी होती है तो bank इससे अपना लोन रिकवर करेगा पहले, अगर कुछ बचेगा तब CGTMSE को वापस करेगा, अगर कुछ बचेगा तब CGTMSE को वापस करेगा रिकवरी के बाद, अगर नहीं बचता तो bank खाली अपना लोन सेटल करेगा इसके साथ, ठीक है। CGTMSE से उसकी guarantee के पैसे अलग लेगा और बाकी जो उसका लोन बचेगा बाकी अपना लोन इस property की वैल्यू से रिकवर करेगा। CGTMSE का सेकंड चार्ज इसके ऊपर जरूर होगा, जरूर रहेगा, राइट। और जो रही करंट एसेट्स की बात, तो करंट एसेट्स के ऊपर CGTMSE का पारी पासू चार्ज रहेगा। पारी पासू चार्ज क्या होता है वो मैंने आपको वैसे तो मेंबर्स वाली जो वीडियोस हैं उनके अंदर मल्टीपल बैंकिंग और पारी पासू चार्ज के ऊपर तीन वीडियोस बना के बहुत डिटेल में रिप्रेजेंट किया है। अगर आप चाहें तो मेंबरशिप का एक्सेस बहुत ईजी है, two hundred rupees per month, वो आप लेके वहां पे चेक कर सकते हैं डिटेल में। हालांकि पारी पासू चार्ज क्या होता है कि बैंकों, bank जो होता है और जो कोई भी एनी अदर दूसरा bank अगर इन्वॉल्व हो जाए, तो दो bank है अगर, तो उन दोनों की इक्वल रैंकिंग है, इक्वल रैंकिंग है कि अगर सौ रुपए की करंट एसेट्स हैं, bank ए का अगर दस रुपए का लोन है, इसका दस रुपए का लोन है, तो ये दोनों सौ, क्योंकि दोनों का इक्वल इक्वल शेयर है, तो ये सौ रुपए की एसेट्स को इक्वल इक्वल डिवाइड करेंगे। तो सिमिलरली इस सिनेरियो में भी CGTMSE hybrid model में, क्योंकि property वैल्यू भी साथ में इन्वॉल्व है और bank और CGTMSE का पारी पासू चार्ज रहेगा करंट एसेट्स के ऊपर, क्योंकि कल को अगर करंट एसेट्स बेच के रिकवरी होती है कुछ लोन के डिफॉल्ट के केस में, तो ये नहीं होगा कि bank ये बोले कि करंट एसेट्स से पैसा आ गया तो पहले मैं अपना लोन रिकवर कर लूं और CGTMSE को तो मैं बाद में पैसे दूंगा, ठीक है, ऐसा नहीं होगा। उनको पारी पासू उनका रहेगा आपस के अंदर और दोनों बराबर बराबर उसको शेयर करेंगे अपने एक्सपोजर की, अ, मतलब रेशो में, राइट। ये चीज आपको समझ में आ गई। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट है कि guarantee कवर आपको कितना मिलेगा, कितने परसेंट guarantee मिलेगी आपको। अब, अब मैंने आपको पिछले स्लाइड्स में बताया कि CGTMSE दो करोड़ तक का एक्सपोजर कवर, दो करोड़ तक का, दो करोड़ तक का एक्सपोजर मैक्सिमम कवर कर सकता है, मैक्सिमम कवर कर सकता है एक borrower के ऊपर। तो उस दो करोड़ के एक्सपोजर को अगर जब हमने कवर कर लिया तो कल को ये दो करोड़ का एक्सपोजर अगर फट गया, एनपीए हो गया, तो CGTMSE कितना पैसा देगा? सवाल ये है, कितना पैसा देगा, कितने परसेंट उसकी सिक्योरिटी है, कितने परसेंट उसकी सिक्योरिटी है। तो जो उसकी सिक्योरिटी होती है, एक मिनट यहां पर लिखना भूल गया।
जो उसकी सिक्योरिटी होती है वो नॉर्मली 75% होती है सिक्योरिटी। नॉर्मली कितनी सिक्योरिटी होती है? 75%। यानी कि अगर 2 करोड़ रुपए का उसने एक्सपोजर टोटल बुक किया CGTMSE के अंदर, तो CGTMSE की सिक्योरिटी कितनी है? 75% ऑफ 2 करोड़, यानी कि 1.5 करोड़ रुपए की। और बाकी जो 50 लाख रुपए है वो बैंक का रिस्क है। ऐसा CGTMSE इसलिए करता है ताकि बैंक भी जागरूक रहे अपने लोन को संभाल के रखने के लिए। अगर CGTMSE ने इसके ऊपर 100% कवर दे दिया, अगर 100% सिक्योरिटी दे दी 2 करोड़ के ऊपर, तो बैंक तो बिल्कुल ढीला पड़ जाएगा, बिल्कुल फ्री पड़ जाएगा। उसके पास कोई लोन के लिए अप्लाई करेगा बंदा तो उसके फाइल को प्रॉपरली जज भी नहीं करेगा, अंडरराइट नहीं करेगा, एनालिसिस नहीं करेगा और सोचेगा कि CGTMSE से पैसा तो मिल ही जाना, ये तो काइंड ऑफ एफडी की तरह हो गया, और लोन दो, अपनी लोन बुक बढ़ाओ, CGTMSE से लोन फट गया तो पैसे ले लो। तो 25% मार्जिन इसीलिए रखा गया ताकि बैंक अपने आंखें खोल के चले। तो अगर ये मैं एग्जाम्पल्स को पकड़ूं यहाँ पे, तो बैंक लोन 1.5 करोड़ का था, property वैल्यू 50 लाख की थी, तो CGTMSE कवर 1 करोड़ रुपए का था, तो 1 करोड़ के ऊपर गारंटी कितनी है? 75%। तो यानी कि 75 लाख रुपए CGTMSE पैसे देगा, 75 लाख रुपए पैसे देगा। तो 1.5 करोड़ माइनस 50 लाख, 1 करोड़, उसमें से 75 लाख गए, तो 25 लाख रुपए नटशल में बैंक के लिए अनसिक्योर्ड है। यहाँ पे 50 लाख तो property वैल्यू हो गई, राइट, 50 लाख property वैल्यू हो गई, 75 लाख रुपए CGTMSE से आ जाएंगे, तो 75 और 50 1 करोड़ 25 लाख रुपए हो गया टोटल सिक्योर्ड, और 25 लाख रुपए यहाँ पे अनसिक्योर्ड रहेगा। इस केस में 2.5 करोड़ रुपए है, 1 करोड़ property वैल्यू है, तो 1.5 करोड़ रुपए अगर CGTMSE का है तो CGTMSE 75% पैसे ही देगा 1.5 करोड़ के, तो बाकी जो पोर्शन है वो अनसिक्योर्ड रहेगा। इस सिनेरियो में, थर्ड सिनेरियो में 50 लाख property वैल्यू होगी, 2 करोड़ ये हो गया, और 2 करोड़ में से 75% CGTMSE कवर करेगा, यानी कि 1.5 करोड़ रुपए। तो इसके पास सिक्योरिटी कितनी है थर्ड सिनेरियो में? 1.5 करोड़ की CGTMSE से पैसा आ सकता है उसको मैक्सिमम, 50 लाख रुपए यहां से आ सकता है, तो 2 करोड़ रुपए हो गया टोटल। तो 3 करोड़ में से 2 करोड़ गए, तो नटशल में 1 करोड़ रुपए उस बैंक का रिस्क के रिस्क पे है इस केस में, थर्ड सिनेरियो में, राइट। तो ये चीज आप ध्यान से सोच के चलिएगा। तो ये जो गारंटी अमाउंट है ये नॉर्मली सब सब स्कीम्स में 75% होती है, बट जो माइक्रो enterprises हैं, देखिए तीन क्लासिफिकेशन होती है ना, माइक्रो, स्मॉल एंड मीडियम। जो माइक्रो है, सबसे छोटी वाली क्लासिफिकेशन, अगर वो अप टू 5 लाख तक का एक्सपोजर लेती है, एक्सपोजर मींस CGTMSE कवर, जो 2 करोड़ है यहाँ पे, अगर वो 5 लाख तक का सिक्योरिटी कवर लेती है तो 5 लाख के ऊपर 85% सिक्योरिटी गवर्नमेंट दे देगी, जो हमने यहाँ पे 75% ली थी। अगर वुमन entrepreneur है, यानी कि वुमन प्रोपराइटर है, या SC/ST category का पर्सन प्रोपराइटर है, या Persons with disability प्रोपराइटर है, मतलब वो entrepreneur है तो पचासी परसेंट सिक्योरिटी गवर्नमेंट देती है इंस्टेड ऑफ पचहत्तर परसेंट, उनको बेनिफिट देती है। और फर्दर अगर ये लोग हैं तो जो guarantee फीस जाती है CGTMSE को, CGTMSE को एक फीस भी डिपॉजिट करानी पड़ती है, वो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड्स में समझाता हूं। तो उसके ऊपर दस परसेंट डिस्काउंट भी मिलता है, राइट। अगर आप नॉर्थ ईस्ट रीजन के हैं इंक्लूडिंग जे एंड के और लद्दाख, तो आपको अस्सी परसेंट सिक्योरिटी मिलती है CGTMSE की तरफ से और दस परसेंट फीस में डिस्काउंट भी मिलता है, राइट। तो ये चीज एज एन entrepreneur भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है जाननी, तो ये चीज आप समझ गए। नेक्स्ट, पीरियड ऑफ guarantee. अब इसमें हमने ये समझना है कि ये guarantee कितने समय तक दी जाती है। सबसे पहले ये guarantee स्टार्ट कब होती है? ये guarantee स्टार्ट तब होती है जब पेमेंट हो जाती है guarantee फीस की। मैंने आपको बताया ना कि CGTMSE को एक फीस जमा करानी पड़ती है ये guarantee देने के बदले, और फीस भी आप बोरोवर ही पे करते हो। तो जो फीस जमा करानी, जब वो सी फीस की पेमेंट हो जाती है, पेमेंट उनके खाते में क्रेडिट हो जाती है CGTMSE की जिस दिन, उसी दिन से ये guarantee कवर स्टार्ट हो जाता है, उसी दिन से ये guarantee कवर स्टार्ट हो जाता है। अगर ये फीस की पेमेंट अभी नहीं हुई है पर आपने लोन किसी तरह से गलती से या कुछ लगा लो बोरोवर को रिलीज कर दिया, तो ये guarantee स्टार्ट नहीं हुई होगी। कल को इन बिटवीन ये फीस देने से पहले पहले लोन फट गया तो सारे bank का नुकसान हो जाएगा, राइट। सेकंड, अगर आपने टर्म लोन दिया है, किश्तों वाला लोन दिया है, तो जो guarantee है वो टर्म लोन के टेन्योर तक चलेगी। जितने टाइम का टर्म लोन है उस टेन्योर तक वो guarantee CGTMSE की कंटिन्यूड रहेगी। फॉर वर्किंग कैपिटल, अगर मान लीजिए आपने सीसी लिमिट दी है या ओडी लिमिट दी है, तो ये तो बारह महीने के लिए दी जाती है, तो ट्वेल्व मंथ्स के लिए होती है। तो आप बोलेंगे कि guarantee क्या सिर्फ ट्वेल्व मंथ्स के लिए है? नहीं। तो अगर वर्किंग कैपिटल फैसिलिटी है तो ये जो guarantee होती है वो पांच साल के लिए होती है, फाइव ईयर्स के लिए होती है। तो अब आप बोलेंगे कि सर पांच साल बाद तो पांच साल के हमारी तो क्या पता सीसी लिमिट दस साल चलती रहे, क्योंकि ये तो हर साल रिन्यू होती रहती है। तो guarantee भी दोस्तों रिन्यू हो जाती है। तो पांच साल के बाद ये फर्दर नेक्स्ट फाइव ईयर्स के लिए रिन्यू हो सकती है, ऐसे ही नेक्स्ट फाइव ईयर्स के लिए, ऐसे ही नेक्स्ट फाइव ईयर्स के लिए। बस पांच साल बाद आपको एक और एडिशनल फीस को डिपॉजिट करवाना पड़ेगा CGTMSE के पास, तो आपकी आगे रिन्यू हो जाएगी guarantee, ठीक है। तो इस ये पीरियड ऑफ guarantee रहता है। अब आते हैं कि guarantee की फीस कितनी होती है, कितनी फीस लेता है CGTMSE। देखिए, अगर आपका CGTMSE कवर मैंने आपको ऑलरेडी समझाया कि दो करोड़ तक का होता है, दो करोड़ में से पचहत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, पचासी परसेंट ऐसे guarantee मिलती है। तो अगर आपका दस लाख तक का है तो स्टैंडर्ड रेट पॉइंट पचहत्तर परसेंट है। अगर आपका दस से पचास लाख तक का है तो एक पॉइंट दस परसेंट है। अगर आपका पचास लाख से दो करोड़ तक का है तो एक पॉइंट बीस परसेंट है। तो याद रखिए जो मैंने आपको लास्ट टू लास्ट स्लाइड में समझाया कि अगर वुमन entrepreneur है, अ Persons with disability है, S C S T category है या नॉर्थ ईस्ट रीजन है, तो आपको इस फीस में से दस परसेंट डिस्काउंट भी मिलेगा।
दस परसेंट डिस्काउंट भी मिलेगा। और एक बात आप एज ए बोरोवर भी याद रखिए कि बैंक को ये फीस जो है ये CGTMSE को डिपॉजिट करवानी पड़ती है क्योंकि उन्होंने guarantee दी है, ठीक है। इसको फीस को रिकवरी तो बोरोवर से ही करेगा, ये फीस तो CGTMSE वालों को डिपॉजिट करवाने की फीस है। उसके बाद बैंक ने जो आपका तामझाम किया, आपका लोन प्रोसेस किया, बैंक ने भी तो कुछ एक्सपोजर अनसिक्योर्ड आपका रिस्क लिया ही है ना, क्योंकि CGTMSE तो मान लीजिए पचहत्तर परसेंट ही कवर करता है, तो पच्चीस परसेंट कौन कवर कर रहा है, वो तो बैंक कवर कर रहा है। तो बैंक सारी डॉक्यूमेंटेशन कर रहा है, सारी प्रोसेसिंग कर रहा है, सारा लिटिगेशन संभाल रहा है, सारी मॉनिटरिंग कर रहा है, तो बैंक अपना खर्चा भी तो लेगा ना। ये फीस तो CGTMSE ने रख ली, तो बैंक ने अपनी फीस भी लेनी है, तो इस फीस के अलावा एडिशनल फीस भी आपसे लेगा। तो आप ये मत समझ के चल लीजिएगा कि अगर आप बैंक के पास लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं और बैंक से आप लड़ाई झगड़ा कर रहे हो कि सर CGTMSE ने एक पॉइंट बीस परसेंट की फीस लिखी है तो आप मेरे से ज्यादा क्यों ले रहे हो, राइट। बैंक ज्यादा लेगा क्योंकि बैंक ने अपनी फीस भी तो रिकवर करनी है आपसे, राइट। तो ये चीज का ध्यान रखिएगा। हालांकि CGTMSE को ये फीस जमा करवानी पड़ती है और एक टेन परसेंट डिस्काउंट का बेनिफिट भी मिलता है, वो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, डिस्काउंट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। अब इसमें एक पॉइंट और आपको ध्यान देने वाला क्या है कि जो CGTMSE है ना, अब देखिए आप पॉइंट ऑफ कंसर्न समझिए, CGTMSE फ्री में फ्री CGTMSE को बोरोवर के बारे में एबीसी भी नहीं पता कि ये बोरोवर क्या है क्या नहीं, क्या काम करता है क्या नहीं, कुछ नहीं पता उसको। उसने बैंक ने जो क्रेडिट एनालिसिस किया है, जो आप लोगों ने क्रेडिट एनालिसिस किया है, अंडरराइटिंग की है, उसके ऊपर भरोसा कर रहा है कि आपने जो किया वो सब कुछ सही किया, राइट। तो कल को आप अपने काम में ढील ना बरतें, ये ना समझ लें कि CGTMSE का केस है तो छोड़ दो जी, कोई बात नहीं, गवर्नमेंट से पैसा तो आ ही जाएगा। तो ढील ना बरतें इस चीज के लिए। तो CGTMSE जो बैंकों के लोन की क्वालिटी को जज करता है, बैंकों के लोन की क्वालिटी को जज करता है, इसके लिए CGTMSE एक थर्ड पार्टी प्रोफेशनल एजेंसी को अपॉइंट करता है जो CGTMSE में जो लोन बुक हुए हैं, जो लोन CGTMSE के अंडर किए हैं बैंक वाइज, एनबीएफसी वाइज, उन हर बैंक के लोन्स की हेल्थ को चेक करेगा। जिस बैंक के लोन्स की हेल्थ अच्छी चल रही होगी, that means अगर बैंकों के लोन, जिस मान लीजिए एक्सिस बैंक है, अब एक्सिस बैंक के लोन्स की हेल्थ बहुत अच्छी चल रही है जो CGTMSE में बुक किए हैं, कि उनका डेलिक्वेंसी बहुत कम है, वो बहुत अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं, अपने सारे कागजी कार्रवाइयां पूरी हैं, मॉनिटरिंग प्रॉपर है, सब कुछ ठीक उनको लग रहा है, तो that means axis bank बहुत बढ़िया काम कर रहा है। तो that means CGTMSE को क्लेम देने कम पड़ कम पड़ रहे हैं, एक्सिस बैंक के लोन्स की मोर्टेलिटी रेट कम है, मान ये एग्जांपल है जस्ट, मैं ये नहीं कर रहा कि उनकी कम है वाकई, तो ये जस्ट एग्जांपल है। तो मान लीजिए उनकी मोर्टेलिटी रेट कम है, क्विक मोर्टेलिटी रेट कम है, कोई डेलिक्वेंसी कम है, तो उस तरह का क्लीन पोर्टफोलियो है, अच्छा पोर्टफोलियो है, तो CGTMSE इस चीज का बेनिफिट देगा एक्सिस बैंक को। वो बोलेगा कि अगर आप गुड क्वालिटी पोर्टफोलियो मेंटेन कर रहे हो तो that means CGTMSE को क्लेम्स कम इशू करने पड़ रहे हैं उनको, तो वो आपको इस फीस में से दस परसेंट एडिशनल डिस्काउंट भी दे देगा।
ठीक है। बट अगर आपका लेंडर जो है, जो financial institution है, अगर वो लोअर क्वालिटी मेंटेन कर रहा है अपने पोर्टफोलियो की, उनके पोर्टफोलियो में डेलिक्वेंसी ज्यादा है, CGTMSE के पास क्लेम ज्यादा आ रहे हैं, कुछ भी लगा लो, तो फिर वो इस फीस के ऊपर प्रीमियम चार्ज कर सकता है 15 से 70% तक। 15 से 70% तक प्रीमियम चार्ज कर सकता है। आप सोचिए कि 1.10% के ऊपर 70% एक्स्ट्रा प्रीमियम लगा के वो फीस चार्ज करेगा। वो फीस अल्टीमेटली किसको पे करनी पड़ेगी? बोरोवर को ही तो पे करनी पड़ेगी। तो बोरोवर को लोन और महँगा मिलेगा वहाँ से, और bank जो अपनी प्रोसेसिंग फीस है वो तो लेगा ही लेगा साथ में, राइट। तो ये चीज का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद <clears throat> ये फीस आपको कब तक लेनी पड़ती है, guarantee फीस कब तक लेनी पड़ती है? देखिए, जिस क्वार्टर में आप loan सैंक्शन करेंगे, चार क्वार्टर होते हैं फाइनेंशियल ईयर में, April to June, July to September, October to December, January to March, ये क्वार्टर्स होते हैं। अगर आपने फर्स्ट क्वार्टर में कोई केस सैंक्शन किया, इस क्वार्टर में कोई केस सैंक्शन किया, तो थर्टीएथ सितंबर आने से पहले पहले आपको उस फीस को जमा करवाना है। जो guarantee कवर है उसका जो प्रपोजल्स का आपको कब कब लेना है, यानी कि फीस कब तक जमा करवानी है, within the end of following quarter, अगले क्वार्टर के एंड को आने से पहले पहले। अगर आपने अक्टूबर तो दिसंबर में कोई केस सैंक्शन किया तो 31 मार्च आने से पहले पहले आपको guarantee कवर CGTMSE से ओके करवाना है, फीस जमा करवानी है। तो ये चीज का ध्यान रखिएगा। तो जो फीस है वो कैसे चार्ज होती है? जो फीस चार्ज होती है वो guarantee अमाउंट के ऊपर चार्ज होती है फर्स्ट ईयर में, पहले साल में। और याद रखिए ये फीस जो है वो हर साल रिकवर होती है। और जो नेक्स्ट ईयर्स होते हैं वहाँ पे वो आउटस्टैंडिंग अमाउंट पे रिकवर होती है, जितना लोन का आउटस्टैंडिंग है। अब आप बोलेंगे कि सर अगर सीसी लिमिट है उसकी, अगर आउटस्टैंडिंग पे ही फीस लगनी है तो सीसी लिमिट है वो, तो फिर सीसी लिमिट की आउटस्टैंडिंग बोरोवर जीरो कर देगा, जीरो कर देगा, तो उसके ऊपर फिर तो उसको फीस नहीं देनी पड़ेगी। जी नहीं, ऐसा नहीं होता। जो वर्किंग कैपिटल लिमिट्स होती हैं उन केस में banks जो मैक्सिमम उसकी आउटस्टैंडिंग हो सकती है, यानी कि उसकी सैंक्शनड अमाउंट तक, उसकी सैंक्शनड अमाउंट तक, जितनी उसकी सैंक्शनड अमाउंट है उस उतनी आउटस्टैंडिंग उसकी रिपोर्ट करता है, तो उसके ऊपर फीस चार्ज हो जाती है। जबकि जो टर्म लोन केसेस हैं, टर्म लोन केसेस हैं उनकी एक्चुअल आउटस्टैंडिंग यूज हो जाती है। और फर्दर ये आउटस्टैंडिंग कब की डेट की देखनी होती है? ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर की आउटस्टैंडिंग देखनी होती है, एज ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर, ठीक है। अब एक सवाल आया कि CGTMSE के अंदर क्या ये भी कोई क्राइटेरिया है कि bank कितना मैक्सिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा सकते हैं बोरोवर पे? जी हाँ, एक जगह पे ये भी लिखा हुआ है, उन्होंने लिखा है कि 14% तक का maximum rate of interest bank charge कर सकता है बोरोवर से, और एनबीएफसी के केस में 18% तक का। तो ये जो फीस मैंने आपको बताई है फर्स्ट ईयर की तो फीस सिंपल है। अब जो नेक्स्ट ईयर में रिन्यूअल के टाइम जो फीस कलेक्ट होती है आउटस्टैंडिंग के ऊपर, हाइब्रिड केसेस में उसको कैसे कलेक्ट करेंगे, इसकी मैंने एक टेबल बना के दिया है आपको। हालांकि ये मैंने CGTMSE साइट से पिक किया है टेबल, तो फिर यहाँ पे आपको रिप्रेजेंट कर देता हूँ। देखिए चार सर्कमस्टांसेस हैं। बैंक ने लोन कितना सैंक्शन किया, तीन, तीन का, तीन का, चार का, चार का, hybrid model है, ठीक है। और सिक्योरिटी कितनी आई, एक, एक, एक और एक की। मैंने आपको बताया कि सिक्योरिटी को माइनस करने के बाद CGTMSE कवर देखा जाएगा। तो CGTMSE, तो तीन माइनस एक, दो का CGTMSE रखा, तीन माइनस एक बनता दो है, पर देखिए एक चीज आप याद रखिए, CGTMSE की जो लिमिट है वो मैक्सिमम दो करोड़ की है, मैक्सिमम दो करोड़ की लिमिट है। आप कम करवाना चाहें तो करवा सकते हैं, आप कम करवाना चाहें तो करवा सकते हैं। इस केस में CGTMSE पहले केस की तरह दो का हो सकता था, पर बोरोवर ने जब रखवाई एक का, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, बैंक भी एग्रीड था, हालांकि बैंक या इस चीजों पे एग्रीड नहीं होता, बट ये पॉइंट आपको समझाने के लिए है कि कम भी रख सकते हैं, बस ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो CGTMSE कवर रखा एक का, चार माइनस एक बचता है तीन, तो CGTMSE कवर मैक्सिमम दो ही हो सकता है। चार माइनस एक बचता है तीन, तो CGTMSE कवर मैक्सिमम दो का ही हो सकता है, तो दो रख लिए। तो यहां पे अनसिक्योर्ड कितना है, तो तीन में से एक की सिक्योरिटी होगी, दो का CGTMSE हो गया, तो अनसिक्योर्ड जीरो हो गया। हालांकि इस दो के ऊपर पचहत्तर परसेंट कवरेज होती है, तो बाकी तो पच्चीस परसेंट अनसिक्योर्ड ही होता है, पर उसको CGTMSE ऐसे अनसिक्योर्ड अपनी कैलकुलेशंस पर्पस के लिए लेके नहीं चलता, ठीक है। तो तीन में से एक गया, एक CGTMSE गया, तो यहां पे एक अनसिक्योर्ड रह गया। चार में से तीन गए तो एक अनसिक्योर्ड रह गया, चार में से तीन गए तो एक अनसिक्योर्ड रह गया। अब जब CGTMSE फीस देने का टाइम आया, CGTMSE फीस देने का टाइम आया, तो उस समय आउटस्टैंडिंग कितना था, दो का, दो का, तीन का और चार का। उस समय इतनी अमाउंट आउटस्टैंडिंग थी लोन की, चाहे वो लिमिट हो, टर्म लोन हो, कुछ भी हो, इतना आउटस्टैंडिंग था। तो अब कितनी अमाउंट पे फीस चार्ज होगी, फीस चार्ज कौन सी अमाउंट पे होगी, ये हमें देखना है। अब देखिए टोटल तीन करोड़ का लोन था, एक करोड़ की तो सिक्योरिटी थी, वो तो बैंक का ही कवर था, तो CGTMSE दो करोड़ का था। तो अब ये दो करोड़ का अगर लोन का आउटस्टैंडिंग बचा है, दो करोड़ का अगर लोन का आउटस्टैंडिंग है बचा है, तो ये दो करोड़ का आउटस्टैंडिंग क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है कि बोरोवर ने बैंक को दो करोड़ रुपए वापस करने हैं, ठीक है। तो पर बैंक के पास एक करोड़ की सिक्योरिटी तो पड़ी पड़ी है, तो दो में से अगर एक करोड़ की सिक्योरिटी उसके पास थी तो बाकी को कितना बचा, एक करोड़ ही बचा ना। तो CGTMSE का कवर तो एक करोड़ के ऊपर ही रहेगा। फिर ये चीज कैलकुलेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है जाननी। देखिए CGTMSE किस तरह से बैंक को चेक पे रखता है। CGTMSE बोलता है कि आपने मेरे से दो करोड़ का कवर ले लिया, तो इस, अब अगर आपके लोन का अब दो करोड़ का आउटस्टैंडिंग रह गया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरा सिक्योरिटी आपके ऊपर पूरा कवर्ड है। पहले मैं ये देखूंगा कि आपके पास सिक्योरिटी कितनी है। एक करोड़ की सिक्योरिटी है ना, तो आप दो करोड़ में से एक करोड़ अपनी सिक्योरिटी माइनस कीजिए, उसके बाद जो बचता है उसके ऊपर मैं अपना कवर दूंगा, राइट। तो इस तरह से CGTMSE एक करोड़ के ऊपर चार्ज करेगा, तो उसका अब एक करोड़ के ऊपर पचहत्तर परसेंट यानी कि पचहत्तर लाख रुपए का guarantee रहेगा, राइट। सेकंड केस, एक करोड़ का CGTMSE ने guarantee दिया था और एक करोड़ अनसिक्योर्ड था, अब आउटस्टैंडिंग बचा दो करोड़ रुपए का। अब CGTMSE बोलेगा कि बोरोवर ने आपको दो करोड़ रुपए देने हैं, bank को बोलेगा कि बोरोवर ने आपको दो करोड़ रुपए वापस करने हैं। अब ये दो करोड़ में से एक करोड़ की तो आपने property ले रखी है, ठीक हो गया, बचा कितना, एक करोड़ रुपए। और एक करोड़ रुपए तो का तो रिस्क आप शुरू से लेके चल रहे हैं। देखिए कितना सियाना बन रहा है। वो bank बोलेगा कि एक करोड़ रुपए का अनसिक्योर्ड का रिस्क तो आप डे वन से ही लेके चल रहे हैं, तो एक करोड़ रुपए ही तो अनसिक्योर्ड है बचा, तो ये तो आपका ही था ऑलरेडी, आपका ही रिस्क था, तो मेरे देने लायक तो इसमें यहां पे कुछ बचा ही नहीं, नथिंग। तो मेरी तो सिक्योरिटी यहां पे खत्म हो जाती है। तो यहां पे CGTMSE की किताबों में ये केस क्लोज हो जाएगा, ये केस क्लोज हो जाएगा, वो बंद कर देगा कि ये केस की guarantee अब खत्म हो गई है, क्योंकि सारी आउटस्टैंडिंग दो करोड़ की रह गई है और दो करोड़ में से एक करोड़ की property थी, एक करोड़ का bank ने ऑलरेडी अनसिक्योर्ड किया था, तो मेरा तो कुछ भी नहीं बचता यहां पे देना अब, ठीक है, मेरा कवर खत्म हो चुका है, राइट। तो इसी वजह से जो सीसी लिमिट्स हैं, सीसी लिमिट्स हैं, इनकी आउटस्टैंडिंग आप रिपोर्ट नहीं कर सकते। अगर आपने सीसी लिमिट की आउटस्टैंडिंग यहां पे रिपोर्ट कर दी फीस बचाने के लिए, मान लीजिए जीरो कर दी रिपोर्ट, तो CGTMSE तो केस ही फाइल ही बंद कर देगा कि आउटस्टैंडिंग जीरो हो गई, अब कोई देनदारी है ही नहीं, केस खत्म, राइट। तो इस वजह से थर्ड सिनेरियो, चार करोड़ का loan था टोटल, एक करोड़ की सिक्योरिटी थी, CGTMSE कवर दो करोड़ का था, तो अनसिक्योर्ड एक करोड़ था। तो CGTMSE बोलेगा कि आज की डेट में तीन करोड़ रुपए बोरोवर ने आपको देने हैं, आउटस्टैंडिंग कितना है, तीन करोड़ रुपए। तीन करोड़ में से एक करोड़ की तो आपने property ले रखी है, एक करोड़ की अनसिक्योर्ड की कॉल आपने ऑलरेडी ले रखी थी, एक करोड़ की अनसिक्योर्ड की कॉल आपने ऑलरेडी ले रखी थी, ठीक है, आपका रिस्क ऑलरेडी था, तो बचा कितना, एक करोड़ रुपए। तो एक करोड़ के ऊपर मेरा guarantee कवर है, तो एक करोड़ के ऊपर आप फीस जमा कराइए इस तरह से। चार माइनस दो, और इस सिनेरियो में आउटस्टैंडिंग है चार करोड़ रुपए, तो इसमें बोलेगा कि चार करोड़ रुपए की आउटस्टैंडिंग है जी, इसमें से एक करोड़ की आपकी property है, एक करोड़ रुपए आपका अनसिक्योर्ड था, तो बचा कितना, दो करोड़ रुपए, और मैक्सिमम मैंने दो करोड़ का ही कवर दिया दे सकता हूं, तो दो करोड़ रुपए बनता है, तो दो करोड़ रुपए मेरा कवर स्टैंड कर रहा है आज की डेट में, और इसके ऊपर आप फीस जमा कराइए। तो इस तरह से कैलकुलेशन होगी। अब आ जाता है लास्ट टॉपिक आज के डिस्कशन का, वो क्या है, इनवोकिंग द CGTMSE guarantee. आपके बोरोवर फट गया, loan खराब हो गया, अब क्या करें, अब CGTMSE से पैसे लेने हैं, अब क्या प्रोसेस रहेगा, क्या पॉइंटर्स उसमें ध्यान रहने वाले रखने वाले हैं, ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये ध्यान रखिए कि लॉक इन पीरियड होता है अठारह महीने का। जब आपने CGTMSE कवर किया, कवर लिया, यानी कि guarantee फीस जमा करवाई, CGTMSE के पास guarantee बुक की, तो फर्स्ट जो एटीन मंथ्स है फर्स्ट जो 18 मंथ्स है वो लॉक इन पीरियड है। इस दौरान आपको कोई क्लेम नहीं मिलेगा, इस दौरान आपको कोई क्लेम नहीं मिलेगा पहले 18 महीने। 18 महीने के बाद मिल जाएगा, पर पहले 18 महीने वो आपको एक रुपया भी नहीं देगा, सिंगल रुपी भी नहीं देगा, सिंगल रुपी भी नहीं मिलेगा। तो ये 18 महीने कैसे कैलकुलेट होने हैं? From the date of issuance of guarantee cover और date of last disbursement whichever is later. कोई क्लेम इस पीरियड में, इस लॉक इन पीरियड में लॉन्च नहीं हो सकता। अब ये क्या है जो पीरियड मैंने आपको बताया। अब देखिए, मान लीजिए किसी क्लाइंट को टर्म लोन मिला था, टर्म लोन मिला था तो 50 लाख रुपए का, तो उसने ट्रांचेस में डिसबर्स कराया, 10 लाख पहले ले लिया, 10 लाख बाद में ले लिया, 10 लाख बाद में ले लिया। तो सबसे लास्ट डिसबर्समेंट जब हुई, सबसे लास्ट डिसबर्समेंट जब हुई, वहाँ से या तो 18 महीने काउंट होंगे, या फिर अगर ये टर्म लोन का केस है या चाहे सीसी लिमिट का केस है या कोई भी, जो सबसे लास्ट डिसबर्समेंट हुई, या तो 18 महीने उस लास्ट डिसबर्समेंट डेट से काउंट होंगे, या from the date of issuance of guarantee cover. Guarantee cover issue कब होता है? जब आप guarantee फीस पे करते हो, guarantee फीस पे पेमेंट करते हो, या guarantee फीस पेमेंट से 18 महीने काउंट होंगे, या लास्ट डिसबर्समेंट से 18 महीने काउंट होंगे। जो भी डेट सबसे लेट फॉल कर रही होगी उस डेट तक आप क्लेम लॉन्च नहीं कर सकते। क्लियर है आपको ये पॉइंट? ओके, तो पहला तो ये लॉक इन पीरियड है। दूसरा पॉइंट क्या है? Guarantee can be invoked within 3 years of account becoming NPA और lock in period above whichever is later. दूसरी चीज आपको ध्यान में रखने वाली क्या है कि 18 महीने तो आप क्लेम डाल ही नहीं सकते, और 18 महीने अगर आपके बीत भी जाते हैं तो आपको क्लाइंट के जब क्लाइंट जब एनपीए हो जाता है तो उसके with in three years, with in 3 years आपको ये क्लेम डालना पड़ेगा। विद इन 3 इयर्स आपको ये क्लेम आपको डालना पड़ेगा CGTMSE साइट के पास। अगर 3 साल एनपीए हुए को हो गए और आपने CGTMSE के पास क्लेम के लिए फाइल नहीं लगाई कि हमें पैसा दीजिए, तो फिर आपका ये लैप्स हो जाएगा, राइट। लॉक इन पीरियड भी आपको ध्यान में रखना है कि लॉक इन पीरियड तक तो आप लगा ही नहीं सकते, और लॉक इन पीरियड के बाद भी एनपीए होने के विद इन 3 इयर्स के अंदर अंदर आपको ये फाइल लगानी लगानी है, राइट। इसके बाद मैंने आपको ऑलरेडी ये चीज बताई है कि CGTMSE चाहे गवर्नमेंट की एजेंसी है, ट्रस्ट है, CGTMSE आपको क्लाइंट से पैसा रिकवर करने में कोई हेल्प नहीं करेगा। वो कोई बंदे नहीं भेजेगा, कोई कोर्ट केस में आपकी हेल्प नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा। लेंडर जो है वो सारी एक्टिविटीज को कराने के लिए, सब कुछ करवाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और ये बात का हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि लेंडर के एंड पे कोई भी लैगिंग, कोई भी ढील काम में नहीं होनी चाहिए। लेंडर को पैसे जो रिकवर करने हैं, पैसे जो रिकवर करने हैं वो इस तरह से ही करने हैं, इस तरह से मान के कि उसका ही पैसा सारा डूबा हो, लेंडर का ही सारा पैसा डूबा हो, तो उस तरीके से ही उसको मान के सारे पैसे की रिकवरी के एफर्ट्स अपने डालने हैं। अगर CGTMSE को ये चीज पता लग गई कि लेंडर ने लोन की मॉनिटरिंग में, लोन के एनालिसिस में, लोन की इस तरह की रिकवरी एफर्ट्स में कोई ढील बरती थी, तो वो आपका क्लेम रोक सकता है, क्लेम माइनस क्लेम आपको देने से मना कर सकता है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, राइट। तो अब CGTMSE पैसा कैसे छोड़ेगा? अब क्योंकि ये चीज का भी CGTMSE को ध्यान रखना है कि लेंडर के एंड पे कोई लैगिंग ना हो, तो CGTMSE क्या करेगा? CGTMSE बोलेगा कि दो करोड़ रुपए का CGTMSE कवर था जिसके ऊपर पचहत्तर परसेंट गारंटी थी, यानी कि डेढ़ करोड़ रुपए। तो मैंने आपको डेढ़ करोड़ रुपए देने हैं, CGTMSE बोलेगा तो डेढ़ करोड़ का पचहत्तर परसेंट तो आप पहले ले लीजिए, पच्चीस परसेंट मैं आपका होल्ड करके रखूंगा। ये चीज भी देखिए साथ में है, पचहत्तर परसेंट दे देगा पहले डेढ़ करोड़ का, पचहत्तर परसेंट पहले दे देगा, पच्चीस परसेंट होल्ड करके रखेगा। CGTMSE पहले सेटिस्फाई करेगा कि आपने सारे प्रोसीजरल इफेक्ट रिकवरी के लिए शुरू कर दिए हैं, इनिशिएट कर दिए हैं। जब इनिशिएशन का उसके बाद प्रूफ आप सबमिट कर दोगे कि कोर्ट केस लगा दिया, कुछ कर दिया, तो उसके बाद वो पचहत्तर परसेंट आपको पे कर देगा पहले तो, कि आपने प्रोसीजरल सारे इनिशिएट कर दिए, रिकॉल नोटिस इशू किया, या जो भी आपके स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बनते थे कलेक्शन के, वो आपने इनिशिएट कर दिए, तो पचहत्तर परसेंट आपको मिल जाएगा। बैलेंस पच्चीस परसेंट मिलेगा जब आपकी रिकवरी प्रोसीडिंग्स कंप्लीट हो जाएंगी, ठीक है। तो बैलेंस पच्चीस परसेंट आपका होल्ड पे रहेगा, वो आपको बाद में मिलेगा मिलेगा, राइट। अब ये सवाल आता है दूसरा कि CGTMSE जो डेढ़ करोड़ रुपए है उसके अंदर क्या खाली प्रिंसिपल अमाउंट को कवर करेगा, प्रिंसिपल अमाउंट को कवर करेगा या इंटरेस्ट अमाउंट को भी दे सकता है, या इंटरेस्ट अमाउंट को भी देगा? देखिए CGTMSE इंटरेस्ट अमाउंट सिर्फ वन क्वार्टर की देगा, वन क्वार्टर की इंटरेस्ट अमाउंट को कवर कर सकता है। इसके अलावा कोई भी खर्चा, कोई penal charges, overdue charges, interest on interest, कुछ भी लगा लीजिए, कोई भी और खर्चा CGTMSE कवर नहीं करेगा, राइट। तो वन क्वार्टर का इंटरेस्ट क्यों? देखिए एनपीए होने के लिए आपको कितने दिन का टाइमलाइन चाहिए होता है? नब्बे दिन का। कि अकाउंट मान लीजिए आज टुडे, ये आज टुडे है, आज कुछ लोन आउटस्टैंडिंग था या कुछ था, आज ये अकाउंट में पैसे आने बंद हो गए, क्लाइंट ने किश्तें देनी बंद कर दी फॉर एग्जांपल, तो 90 डेज तक, 90 डेज तक तो एनपीए क्लासीफाई होता नहीं है, तो 90 डेज तक इसके ऊपर इंटरेस्ट पड़ता रहेगा, 90 डेज तक इंटरेस्ट पड़ता रहेगा। तो उस आउटस्टैंडिंग में से वो क्वार्टर का, वन क्वार्टर का जो इंटरेस्ट है, ये क्वार्टर ही हो गया ना 90 डेज, तो वन क्वार्टर का इंटरेस्ट वो ऐड कर देगा इस CGTMSE एक्सपोजर कैलकुलेशन के लिए। एनपीए डेट की क्लासिफिकेशन के बाद जो भी इंटरेस्ट वगैरह लगता रहेगा या कुछ होगा वो CGTMSE कवर नहीं करेगा, कोई पीनल चार्जेस, कोई ओवरड्यू चार्जेस, कुछ भी कवर नहीं करेगा। हालांकि एक चीज़ आपको ध्यान में रखेंगे, मैं आपको बता देता हूँ कि जो ये रिकवरी प्रोसीडिंग्स की हम बात कर रहे हैं कि 25 परसेंट होल्ड पे रहेगा, तो आपके जो बैंक के जो लीगल खर्चे होंगे, लीगल एक्सपेंसेस होंगे, तो आप वो लीगल एक्सपेंसेस काट के बाकी पेमेंट आप CGTMSE को करेंगे। लीगल एक्सपेंसेस की CGTMSE आपको डिडक्शन अलाउ करेगा क्योंकि आपने रिकवरी एफर्ट्स किए हैं, राइट। तो अब CGTMSE से क्लेम कैसे कैलकुलेट होगा hybrid model में, ये चीज भी जान लेते हैं। ये चीज जानने के लिए बड़ी सिंपल है, ये सारी एग्जांपल सेम है। Outstanding as on the date of NPA word लिख लेना है यहाँ पे हमने, डेट ऑफ एनपीए, और बस ये चीज काट देनी है, ये आपका कवर रहेगा CGTMSE का, सेम एग्जांपल, राइट। तो ये CGTMSE की पॉलिसी है जो आपने I hope कि एंजॉय किया होगा, समझा होगा और काफ़ी आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे। बाकी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कुछ टॉपिक के साथ आपको मिलूंगा। Thank you very much guys.